गुड इवनिंग स्टुडेंट्स देखते हैं आज ग्रेप चाइकल का सेकेंड पार्ट आज हम लोग देखेंगे कुछ इसके इनिवीटर्स और इनके इंटरमीडियर्स हैं उनके फंक्सन सबसे पहले देखेंगे हैं इनिवीटर्स हम लोग उने देखा था एसितलको इनजाइम एकलो एसके इसका एक इनिवीडर होता है एक फ्लॉरोएशिटेड जो एक पेष्टिसाइड होता है और यह क्या करता है इनोलेस के फंक्ट्रन को रोक्डेता है तो उनोलेस के फंकषण को रोक्डेगा तो क्या होगा यहां से जो ऑस c进ic acid cycle ब्लाउक हो जाता है और आगे नहीं बढ़़ पाता है इस तरह से यह इनोलेस एंजाइम का एक इनिवीटर होता है उसी प्रकार से सक्सिनेर जब फिमलेर बनाता है तो यहां पर एक एंजाइम काम करता है सक्सिनेर डी हैड्रोजिनस यह एंजाइम एक यूनिक एंजाइम होता है जो की क्रेप साइकिल में भी भाग लेता है इसके साथ साथ ETS सिस्टम लेक्टरान ट्रांस्पोर्स सिस्टम में भी भाग लेता है यही एक एसा एंजाइम है जो की माइटोकांड्रिया में पाय जाने वाले सबली प्रकार के एंजाइम से अलग है कैसे अलग है कि जितने भी Enzyme होते हैं MitoCandria में, वो Maetrix में पाय जाते है लेकिन Succinate Det hy इड्रोजीनेस यही एक ऐसा Enzyme है जो कि MitoCandria के inner membrane में पाय जाता है आर यह क्रेब साइकल में भाग ले रहा है किटियस सिस्टम में भी तो इस एंजाइम का एक इनिबिटर होता है जिसको कहते हैं मैलोनेट मैलोनेट इसके फंक्सन को ब्लाक कर देगा जिससे क्या है? क्रेप साइक यहां पर ब्लाक हो जाएगा इस तरह से यह हुए इनिबिटर अब देखते हैं कुछ इनके इंटर्मेडियर्स फंक्सन जैसे की यह है अलफा किटो ग्लूटारेट और अजेलो असिडिक एसिड इन दोनों का कार यह होता है अमीनो असिड का फार्मेशन दो अमीनो असिड है एसपार्टिक एसिड और ग्लूटामिक एसिड इन दोनों एसिड के फार्मेशन में यह दोनों भाग लेते हैं कौन-कौन अजेलो असिटिक एसिड और अलफा किटो ग्लूटारेट यह दोनों अमीनो असिड बनाएंगे इसके साथ साथ यह भाग लेते हैं नाइट्रोजीनस बेस प्यूरीण और पीरीमिडीं बनाने में। प्यूरीण एंड पाइरीमिडीं। इन दोनों के निर्मान में भाव देते हैं। कॉन-कॉन आँपजेलियोसेटीकेशिट अलपाकिटोग्लूटा ने प्यूरीं। क्या होते है एडेनिन गुएनी, पेरिमेडी थायमिन, यूरसील, साइटोटेन, ठीक है। अब यह सकसिनिल को एंजाईम है। यह भी बनाता है पॉरफायरिन रिंग, पॉरफायरिन रिंग, अब यह पॉरफायरिन रिंग क्या होता है। प्रफारेंट रिंग जो है हमको मिलता है हीमोग्लोबिन के इस्ट्रक्चर में देखने को मिलता है हीमोग्लोबिन में इस्ट्रक्चर पायाता है इसके अलागा ये पायाता है साइटोक्रोम और क्लोरोप्लास इनमें हमको परफायरेंट रिंग देखने को मिलता है जो कि सक्सिनिल को एंजाइम बनाता है यह हुगर इनके इंटर्मिलियर्ट्स फंक्शन अब देखते हैं कि कितने एटिपी फार्मेसन होते हैं अक्सर competitive exam में पुछा जाता है कि एक glucose के पूर्ण आक्सिडेशन से हमको कितना एटिपी इनर्जी प्राप्त होता है तो देखते हैं सबसे पहले एसे इसो सीट्रेट बनने तक कोई हम को इनर्जी के रूप में कोई प्राप्त नहीं होता है कि उसके बाद यहां पर हमको एक देखने को मिलता है अनर्जी प्लस एच प्लस यहां एक बना था आइसो सीट्रेट से अलपकि टो भूटारेप बनता है उसी प्रकार से यहां भी एक हमको मिला था यह हो गया दो अब जब माइलेट्स से अक्जलो एसितिक एसिड बना जाह आपको मैं पीछले वीडियो में बताना भूल गया था यहां भी एक बनता है इस प्रकार से टोटल हमको एक दो और तीन एने डिएच मिलते हैं ठीक है अब देखते हैं जब सक्सिमेट क्या बनाया था है कि फ्यूनरेट यहां भी हमको एक FAD मिलता है यह के वल एक मिलता है इसलिए यह उगे FADS 2 अब उसके बास शक्सिमेट को एज़ाइम ऐसे जब सक्सिमेट बना था यहां पे हमको डारेक्ट एक 85 मिला था है इस प्रकास से एक ATP होगी है, अब हमको जो है इससे टोटल कितने ATP प्राप्त होते हैं, तो NADH और FADH2 भी हमको ATP दे सकते हैं, कैसे दे सकते हैं, यह ETS सिस्टम में भाग लेते हैं, लेक्टान ट्रांस्पोर सिस्टम में और यह अंत में करनौट हो जाते हैं ATP में, इस प्रकास हमको ATP के रूप में इनसे भीNRG मिल सकता है, तो आपको पता होना चाहिए कि, एक NADH से कितना ATP बनता है, एक NHAD है, 3 ATP के लगभग NDR दे सकता है, इस प्रकार से 3 NADH कितना ATP बना सकता है, 9 ATP. एक FADH बनाता है 2 ATP के लगभग इनर्जी, तो 2 ATP के बराबर इनर्जी बनाएगा तो यह हो गया 2 ATP, अब यह डारेक्ट एक ATP मिला है, तो यह हो गया 1 ATP, इस प्रकास से टोटल हमको 12 ATP मिलता है, यह कब मिलता है? जब एक Acetyl Coenzyme एक Cycle पूरा करता है, इस Acetyl Coenzyme हमको क्रेप Cycle में 12 ATP मिलता है, लेकिन हमको पता है कि जब Glycolysis क्रिया हुआ था, वहाँ पे glucose से क्या बना था? टू पायरुएट, और दो पायरुएट क्या बना था? दो Acetyl Coenzyme, तो यह हमको एक Acetyl Coenzyme के एक Cycle से मिला था, तो दो Acetyl Coenzyme से कितना मिलेगा यह? टोटल 24 ATP मिलेगा, यह हो गया, क्रेप Cycle में मिलने माले ATP, लेकिन Glycolysis में हमको इतना ATP मिलता है, जब glucose से पायरुएट बनाता है, दो पायरुएट असिड, तो इसमें हमको जो है 8 ATP मिलता है, टोटा, कैसे मिलता है, जो फास्ट और थार्ड इस्टेप है, यह इनर्जी कंजूमिंग था, हम लोग ATP ग्रूप में इनर्जी दे रहे थे, लेकिन जो 6 इस्टेप होता है, जहांपे Glycerin Rehyde 3 Phosphor, से 1,3,20 Phosphor, Glycerin बनाता, वहांपे हमको 2 NADS मिला था, तो 2 NADS से कितना ATP बन सकता है, 6, और 7 इस्टेप जो हता है, और 10 इनि लास्ट इस्टेप, दोनों जगह हमको 2-2 ATP मिला था, दो और 2 कितना होगी, टोटल 4 ATP, अब यह जो 4 ATP मिला है, पहले 2 ATP कंजूम किये थे, इसमें 2 ATP माइनस करेंगे, तो 2 ATP माइनस करेंगे, तो कितना बचे है, 2 ATP, और यह होगी, 6 ATP, NADS से जो मिला था, इस प्रेका यह है, ग्लाइकोलाइसिस का, और यह है क्रेप साइकली का, इन दोनों के अलावा, हमको जो है, और ATP मिल सकता है, कि ज़रूर मिलेगा, क्योंकि, जब ग्लाइकोलाइसिस से पायरुएट बना, यह किस से बना था, ग्लाइकोलाइसिस से, ग्लाइकोलाइसिस का, अंति मुतपत क्या है और क्रेप साइकली कि से सुरूर होता है, है? एसेटिल को एंजाइम एक तो इन दोनों के बीच यह जो है क्रिया हो रहा है यह ग्लाइकॉलाइसिस को क्रेप साइकल से लिंक कर रहा है इसलिए पिडिएज कांप्लेक्स को हम कर देते हैं लिंक रियक्शन तो यहां भी हमको दो पायडुएट से मिला था है दो एसेटिल को इस प्रकार से यहां के भी दो एनेडियस प्लस एच प्लस मेलता है इस प्रकार से दो एनेडियस से हमको लगवक 6 ATP के बराबर उज़वा मिलेगा कि यह हो गया ग्लाइकोलाइसिस का यह ग्रेप साइकली का अर यह हो गया पीडियस कामप्लेक्स 6 ATP इन तीनों से टोटल कितना मिल जाएगा हमको 38 ATP यह किस इस्तिती में मिल रहा है जब कंडिशन एरोबिक हो यानि जब सेल में वोटू उपस्तित हो तब कि इस्तिती में हमको 38 ATP के लगवक उड़जा मिलता है ग्लुकोस के एक अनुसरी है पून्थ आक्सिडेसन से लेकिन जब अनेयरोबिक हो इस्तिती में गुलाइकोलाइसिस किडिया ही चलेगा ठिक है और जो पीडिएच कामप्लेक्स है और क्रेप सायकिल नहीं चलेगा यानि अनेयरोबिक कंडिशन में अनली होता है फर्मेंट इस इसी तिम हमको कितना एनर्जी मिलेगा क्योंकि ग्लाइकोलाइस क्लियर ही चलेगा ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही